दोस्तों, हाल ही में 22 जनवरी को अयोध्या के राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम आयोजित हुआ। इस प्राण प्रतिष्ठा में प्रभु श्री राम के बालरूप यानी रामलला की मूर्ति प्रतिष्ठित की गई। आपने देखा भी होगा कि इस रामलला के मूर्ति को कई तरह के आभूषण, वस्त्र और अन्य श्रृंगार से सुसज्जित किया गया है। आइए जानते हैं इन सभी आभूषणों का क्या मतलब है, इनका क्या महत्व है। साथ में ये भी जानेंगे कि ये कहाँ से बने हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रामलला के सभी आभूषण अध्यात्म रामायण, वाल्मीकि रामायण, रामचरितमानस और आलवंदर स्तोत्र जैसे ग्रंथों से प्रेरित होकर बनाई गई है। इन सभी में जैसा रामलला का वर्णन है, उसी प्रकार से ये बनाए गए हैं। इन आभूषणों को हर्ष श्यामलाल ज्वेलर्स ने बनाया है। इन्हें लखनऊ में तैयार किया गया था। अयोध्या के कवि यतीन्द्र मिश्रा के निर्देशानुसार इन आभूषणों को बनाया गया है। रामलला को बनारसी कपड़े से सजाया गया है, जिसमें पीली धोती और लाल गमछा है। ये अंगवस्त्रम शुद्ध सोने की जरी और धागों से बनाए गए हैं। इन पर वैष्णव प्रतीक, शंख, पद्म, चक्र और मयूर भी बने हुए हैं। इस पोशाक को दिल्ली के टेक्सटाइल डिजाइनर मनीष त्रिपाठी ने तैयार किया है, जो अयोध्या धाम में काम करते हैं। चलिए तो विस्तार से रामलला के सभी आभूषणों की विशेषताएं जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं मुकुट के बारे में। रामलला का मुकुट सोने से बना हुआ है। इसे माणिक, पन्ना और हीरे से सजाया गया है। मुकुट के बिल्कुल बीच में सूर्य देव का प्रतीक है। मुकुट के दाहिनी ओर मोतियों की लड़ियां लगाई गई हैं। चलिए अब जानते हैं कुंडल के बारे में। ये मुकुट को कंपेयर करते हुए बनाए गए हैं। इसे मोर के रूपांकनों से सजाया गया है। इस पर सोने, हीरे, माणिक और पन्ना लगाया गया है। चलिए अब जानते हैं कंठा के बारे में। रामलला की गर्दन पर एक अर्धचंद्राकार हार है, जो रत्नों से जड़ा हुआ है। इसमें अच्छे भाग्य का प्रतीक पुष्प डिजाइन है, जिसके बीच में सूर्य देव की छवि है। यह हार सोने से बना और हीरे, माणिक और पन्ने से जड़ा हुआ है। इसमें पन्ने की खूबसूरत लड़ियां नीचे लटकती भी नजर आएंगे। इसके बाद आता है कौस्तुभ मणि। रामलला के दिल के पास पहने जाने वाली कौस्तुभ मणि एक बड़े माणिक और हीरे से बनी है। यह एक शास्त्रीय परंपरा है कि भगवान विष्णु और उनके अवतार कौस्तुभ मणि को अपने दिल के पास पहनते हैं, इसलिए इसे बनाया गया है। अब जानते हैं पदिका के बारे में। यह हार ठीक गले के नीचे और नाभि के ऊपर पहना जाने वाला हार है। यह आभूषण हीरे और पन्ने से बना पांच लड़ियों वाला हार है, जिसमें एक बड़ा पेंडेंट भी है। चलिए अब जानते हैं वैजंती यानी विजयमाला के बारे में। ये तीसरा और सबसे लंबा हार है, जो सोने से बना हुआ है और बीच बीच में माणिक से जुड़ा हुआ है।
विजय के प्रतीक के रूप में पहना जाने वाला यह आभूषण वैष्णव परंपरा के शुभ प्रतीकों सुदर्शन चक्र, कमल, शंख और मंगल कलश को दर्शाता है। इसे कमल, चंपा, पारिजात, कुंद और तुलसी सहित देवी देवताओं के फूलों से भी सजाया जाता है। इसके बाद है कांची या करधनी। रामलला के कमर के चारों ओर एक रत्न जड़ित कमरबंद है। ये सोने से बना है और हीरे, माणिक, मोती और पन्ना से सजाया गया है। इसमें छोटी घंटियां भी हैं जिन पर मोती, माणिक और पन्ने की लड़ियां लटकी हैं। इसके बाद आता है भुजबंद। आपने देखा होगा रामलला के दोनों भुजाओं में सोने के भुजबंद पहनाए गए हैं। इन्हें भुजबंद कहा जाता है। ये छोटे छोटे बहुमूल्य रत्नों से सजाया हुआ है। अगला आभूषण है कंगन और मुद्रिका। रामलला ने दोनों हाथों में सुंदर रत्नजड़ित कंगन पहने हुए हैं। इसके अलावा दोनों हाथों में रत्नों से सजी और लटकते मोतियों वाली अंगूठियां भी पहनी हैं। इसके बाद है छड़ा, जिसे हम पेंजनिया भी कहते हैं। रामलला के पैरों में रत्नजड़ित पायल और बिछिया है, जिन्हें पेंजनिया कहा जाता है, जिनमें हीरे और माणिक जड़े हुए हैं। साथ ही सोने की पायल में घंटियां भी लगी हुई है। इसके बाद बात करते हैं श्री राम के धनुष के बारे में। रामलला के बाएं हाथ सोने का धनुष है, जिसमें में मोती, माणिक और पन्ना जड़ा हुआ है और दूसरे हाथ में तीर है। चलिए अब जानते हैं तिलक के बारे में। रामलला के माथे को हीरे और माणिक से बने पारंपरिक शुभ तिलक से सजाया गया है, जिसे हीरे और माणिक से सजाया गया है। चलिए सबसे अंत में जानते हैं खिलौने के बारे में। आप सभी को ज्ञात होता भगवान राम को पाँच साल के बच्चे यानी रामलला के रूप में दर्शाया गया है, इसलिए उनके सामने चांदी से बने पारंपरिक खिलौने रखे जाते हैं। इनमें एक झुनझुना, हाथी, घोड़ा, ऊंट, खिलौना गाड़ी और एक घूमता हुआ लट्टू भी शामिल है। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इस तरह की वीडियो मिलती रहे।